सो, अभी हम बनाने जा रहे हैं रवे के अप्पे जो कि इंस्टेंट बनने वाले हैं आधे घंटे में। तो मैंने अभी लिया हुआ है चार कटोरी रवा, इसमें मैं डाल रही हूँ एक कटोरी दही और एक कटोरी पानी। इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। जितना हम रवा लेंगे उसका ही आधा हम दही लेंगे और उसका ही आधा हम पानी लेंगे। मतलब चार कटोरी मैंने रवा लिया था तो मैंने एक कटोरी दही लिया है और एक कटोरी पानी लिया है, मतलब हाफ लिया है। और इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। इसका जो बैटर है थोड़ा ठीक ठीक रहना चाहिए, सो उसके हिसाब से हम इसे मिक्स कर सकते हैं। तो मैंने इसे आधे घंटे के लिए रख दिया था और देखिए अभी कुछ इस तरीके का ये रेडी हो चुका है। ये काफ़ी अच्छी तरीके से फूल फूल जाता है। आधे घंटे में या पंद्रह मिनट में भी आप इसे बना सकते हैं। तो इसमें मैं मिक्स कर रही हूँ अभी नमक हल्का सा स्वाद अनुसार। वेजिटेबल मिक्स करने के लिए मैंने इसमें लिया हुआ है प्याज, टमाटर, बीन्स, हरी मिर्ची और सांभर। आप अपने हिसाब से वेजिटेबल्स ले सकते हैं, जैसे कि आलू, उबले हुए और गाजर। तो देखिए अब इसे हम हल्का सा तड़का देने वाले हैं। तड़के में हमने लिया है राई, ज़ीरा और कड़ी पत्ता और बाकी जो वेजिटेबल्स थे उसे हम इसमें मिक्स कर देंगे और इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक ये, मतलब पकाना नहीं है, इसे सिर्फ फ्राई करना है तेज़ आंच में अच्छे तरीके से ये पूरा क्रिस्पी हो जाए तब तक। अगर आप मेरे वीडियो पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सो देखिए अभी अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है। इसमें आप अपने हिसाब से भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं जो आपको पसंद है। मेरे पास यही अवेलेबल था इसलिए मैंने इसे ही यूज़ किया हुआ है। तो हमारे वेजिटेबल्स अब पक चुके हैं। पके मतलब इसे मैंने तेज़ आंच में फ्राई किया हुआ है। तो अभी हमारा जो बैटर था उसमें हम इसे मिक्स कर देंगे। तो सारा जो हमने मिक्स वेजिटेबल्स यूज़ किया था इसे हम अभी फ्राई करके इसमें मिक्स कर देंगे और इसे हम अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। यहाँ मैं अपना वेजिटेबल्स इसमें मिक्स कर रही हूँ और इसे अच्छी तरीके से फेंट रही हूँ। साथ ही मैंने बाजू में अप्पे के सांचे को हीट करने के लिए रख दिया है मीडियम आंच में। तो देखिए मैंने अभी इसमें सांभर भी मिक्स कर दिया है और मिक्स करने के बाद में अच्छे अच्छे तरीके से फेंट लेंगे पूरा इंग्रेडिएंट्स इसमें जब तक मिक्स ना हो जाए। तो देखिए अभी कितने अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है और हमारा बैटर भी अच्छा खासा फूल चुका है। तो अभी हम इसमें डालेंगे हल्का सा तेल। देखिए गर्म हो चुका है सांचा और इसमें हम अपने बैटर को डाल देंगे। बैटर कुछ इस तरीके का डालना है कि वो गोल से बाहर ना आए और ये देखिए कुछ इस तरीके का फूलने लग जाता है। तो इसे हम दो तीन सेकंड के लिए पकने देंगे। पकने के बाद इसे हम अच्छे तरीके से पलटा लेंगे और ये खुद से ही पलटने मतलब सांचे से अलग छोड़ देता है।
तो इसे हम इजीली पलटा सकते हैं। तो देखिए अभी हम इसे अच्छे तरीके से पलटा रहे हैं और देखिए हमारे अप्पे भी कितने सुंदर से दिख रहे हैं और जितने अच्छे दिख रहे हैं उतने खाने में भी वो टेस्टी थे। तो पलटाने के बाद इसे हम एक सेकेंड के लिए रखेंगे और मतलब दोनों साइड से सेकना है इसे, तो हमें इसे पलटा के निकाल लेंगे। तो देखिए अभी हमारे अप्पे तो रेडी हो चुके हैं। अभी हम रेडी कर रहे हैं चटनी। चटनी के लिए मैंने खोबरा किस लिया हुआ है, खोबरा किस के साथ हरी मिर्च लिया हुआ है। आप जितना तेज़ खा सकते हो उसके हिसाब से आप हरी मिर्च ले सकते हैं। साथ ही मैंने इसमें सांभर लिया हुआ है और भूंजा हुआ शेंगदाना, और इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। दही मेरे पास अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने इसमें लिया हुआ है हल्का सा पानी पेस्ट रेडी करने के लिए, मतलब चटनी रेडी करने के लिए। तो देखिए हमारी चटनी अभी रेडी हो चुकी है और ये भी बहुत टेस्टी लगती है खाने के लिए। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होंगी और आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट्स में बताना कि Appe कैसे बने थे। तो देखिए अभी हम करते हैं प्लेटिंग और करते हैं टेस्ट। तो आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट्स में बताना। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ अच्छे से। तब तक के लिए बाय बाय, जय साई राम। अपना ध्यान रखिए, अपने फैमिली का ध्यान रखिए और खुश रहिए। और देखिए कितना स्पंजी सा बन चुका है ये अप्पे और बहुत टेस्टी बना हुआ था ये और खाने में भी बहुत टेस्टी था। तो मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय साई राम।